जो अभ्यर्थी शारीरिक शिक्षा का जो शिक्षक बनना चाहते हैं उसके लिए जो एक एंट्रेंस एग्जाम होता है प्री बी पी एड, उसका जो ऑनलाइन आवेदन है वो ऑनलाइन आवेदन प्रोसेस शुरू हो चुका है। तो बी पी एड 2022 के लिए जो ऑनलाइन आवेदन है इस बार कोटा विश्वविद्यालय करवा रही है और इसके लिए जो लास्ट डेट रखी गई है, यहाँ पर जो लास्ट डेट है वो यहाँ पर 18 अगस्त रखी गई है और इसकी जो ऑनलाइन आवेदन है वो 4 अगस्त से शुरू हो चुके हैं। तो इस आप लोग किस प्रकार से ऑनलाइन आवेदन कर, करेंगे इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इसके अलावा मैंने एक इस पर एक वीडियो भी बनाई है जिसमें ऑनलाइन आवेदन किस प्रकार से करना है, इसमें शैक्षणिक योग्यता क्या रहने वाली है, इसकी फ़ीस क्या है और भी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं जो जो बातें मैंने उस वीडियो में बताई हैं। यदि आप लोग उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो यहाँ पर आई आइकन पर आपको उसका लिंक मिल जाएगा और इस वीडियो के लास्ट में भी इस वीडियो का आपको लिंक मिल जाएगा और इस वीडियो को आप लोग देख सकते हैं, पता कर सकते हैं कि प्री बी पी एड क्या होती है, इसमें कौन कौन से प्रोसेस से गुजर होकर गुजरना पड़ता है। तो यहाँ पर यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि इस तरह की जो बीपीएड से संबंधित जो वीडियो है या फिर जो न्यूज़ है वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो बीपीएड प्री 2022 के ऑनलाइन आवेदन करने के लिए आपको गूगल के सर्च बॉक्स में लिखना होगा B P E Ed दो हज़ार बाईस डॉट कॉम। ये लिखकर आप लोग सर्च करेंगे तो आपके सामने स्क्रीन के ऊपर इस प्रकार का पेज खुल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन यदि आप लोग पढ़ना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए दो नोटिफिकेशन है, B P Ed 2022 admission notification या फिर इसकी बुकलेट भी है, इसको भी आप लोग पढ़ सकते हैं। और यहाँ पर यदि आप लोग अब अपना ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं तो इसके लिए देखिए साइड में एक ऑप्शन दिया गया है फिल एप्लीकेशन फॉर्म, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है यदि आप लोग एंट्रेंस एग्जाम में ऑनलाइन आवेदन करना चाहते हैं। तो इस पर हम लोग जब क्लिक करेंगे तो इस प्रकार से आपके सामने फॉर्म खुल जाएगा। यहाँ पर आपको कैंडिडेट का नाम लिखना है, यहाँ पर उसके फादर्स का नाम लिखना है, यहाँ पर आप लोगों को अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है और यहाँ पर नीचे पेमेंट ऑप्शन, पेमेंट ऑप्शन किस प्रकार से आप लोग पेमेंट करना चाहते हैं, ऑनलाइन पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है तो यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और सिंपली यहाँ पर जो नेक्स्ट का बटन दिखाई दे रहा है उस नेक्स्ट के बटन पर आपको लोग को क्लिक करना है। देखिए यहाँ पर मैंने जो डिटेल वो डिटेल, डिटेल यहाँ पर फिलअप कर ली है। उसके बाद में जो नेक्स्ट का बटन दिखाई दे रहा है इस नेक्स्ट के बटन पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। इस पर जब आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक आपके सामने नया पेज शो हो जाएगा। अब देखिए यहाँ आगे आप लोगों को अपना मदर्स का नाम लिखना है और यहाँ पर आप लोगों को फोटो और जो सिग्नेचर है उसको अपलोड करना है। अब ध्यान देखिए, देखिए फोटो की जो साइज होनी चाहिए वो सौ के बी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और इसी के साथ में जो आपकी जो सिग्नेचर है उसकी जो साइज़ रहने वाली है वो अधिकतम पाँच सेंटीमीटर हाइट हाइट अधिकतम तीन सेंटीमीटर होनी चाहिए। यानी कि आप लोग पचास के बी से कम अपने जो सिग्नेचर है उसकी आप लोग साइज़ रखना। आप उसको स्कैन करके या फिर फोटो भी मोबाइल से भी स्कैन करके आप लोग अपने कंप्यूटर में या फिर फ़ोन से भी ये फॉर्म भर सकते हैं, तो इसमें आप लोग को सेव करना है। तो फिलहाल ये जो डिटेल है डिटेल मैं यहाँ पर आपको एक बार फिलअप करके बता देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने फोटो और जो सिग्नेचर वो सिग्नेचर अपलोड कर दिए गए, आप भी अपलोड कर सकते हैं। चूज़ फाइल लिखा है, इस चूज़ फाइल पर आपको क्लिक करना है और जहाँ पर आपके फोटो सिग्नेचर सेव है वहाँ से उसको ओपन कर कर सेलेक्ट करके ओपन कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर जो नेक्स्ट का बटन दिखाई दे रहा है उस नेक्स्ट के बटन पर आपको, आपको क्लिक करना होगा।
जब आप लोग फोटो और सिग्नेचर अपलोड करके नेक्स्ट कर देंगे तो इस प्रकार का पेज आपके सामने शो हो जाएगा। देखिए यहाँ पर ये फोटो सिग्नेचर आप लोग एक बार सुनिश्चित कर लेना कि ये सही भरी हुई है, भविष्य में ये कभी आप लोग उसको चेंज नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ और डिटेल नीचे आपको फिलअप करनी होगी, जैसे यहाँ पर आप लोगों को आपका जेंडर क्या है, मेल है फीमेल जो भी है यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है, मैरिज स्टाइल है जो भी आप लोग यहाँ पर सेलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ पर आपका हस्बैंड का नाम नहीं आएगा, यदि आप महिला है तो यहाँ पर हस्बैंड का नाम आ जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर स्टेट ऑफ बोनाफाइड यानी कि आपका जन्म स्थान कहाँ है, तो जहाँ भी आपका जन्म स्थान जैसे राजस्थान तो राजस्थान सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेनी है, कौन से डिस्ट्रिक्ट से है, तो यहाँ पर मैंने एक डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर ली है। कैटेगरी आप लोग यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे, यही कैटेगरी मैंने सेलेक्ट कर ली है। उसके बाद यदि आप माइनॉरिटी में से आते हैं तो येस करना है, नहीं तो आप लोगों को नो माइनॉरिटी वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पर मैं नो नो माइनॉरिटी पर क्लिक कर लेता हूँ। कश्मीरी माइग्रेशन नहीं है, तलाकशुदा भी नहीं है। उसके बाद यदि आप लोगों ने बी पी ई यदि कोर्स कर रखा है तो आपको येस और नो पे जवाब देना है। और B A with objective physical education subject में यदि आपने कुछ कर रखा है तो आपको ये येस करना है, वरना आप लोगों को यहाँ पर नो करना है। जैसे मैं यहाँ पर अगर येस करके येस है तो येस करना, वरना नो कर लेना है। तो यहाँ पर फिलहाल मैं इसको नो कर लेता हूँ। उसके बाद में ये यहाँ नो, यहाँ पर ये नो कर लेते हैं। उसके बाद यदि आप पीटी है और गवर्नमेंट में हैं तो ये आपको येस करना है, वरना आपको यहाँ पर नो कर देना है। यहाँ पर आप लोगों की जो भी एनुअल इनकम है वो एनुअल इनकम आप लोगों को यहाँ पर लिखनी है। उसके बाद देखिए यहाँ पर आप लोगों को अपना एड्रेस लिखना है, जो भी आपका एड्रेस वो एड्रेस आप लोगों को यहाँ पर पूरा एड्रेस लिख देना है। डाकघर कौन सा है, डाकघर कौन सा है, राज्य कौन सा है, डिस्ट्रिक्ट कौन सा है, pin code, email, mobile number, ये जो भी सारे जो भी सारी चीज़ें मांग रही है उसको आपको डिटेल को फिलअप करना है। इसके बाद यहाँ पर देखिए बैंक अकाउंट नंबर, देखिए अभ्यर्थी अपना स्वयं के नाम से बैंक खाता होना ज़रूरी है। यहाँ पर अभ्यर्थी के परिवार के कोई भी सदस्य का बैंक खाता यहाँ पर नहीं चलेगा, जो फॉर्म भर रहा है अभ्यर्थी उसी का यहाँ पर अकाउंट होना चाहिए। तो यहाँ पर सबसे पहले अकाउंट होल्डर का नाम हो जाएगा, यानी आपका नाम आ जाएगा। यहाँ पर आपको बैंक का नाम लिखना है, फिर यहाँ पर ब्रांच का नाम लिखना है, सिटी कौन सी है, आईएफएससी कोड क्या है, और यहाँ पर अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर लिखना है। उसके बाद में यहाँ पर क्वालिफिकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में आप लोगों को भरना है। तो सबसे पहले आप लोगों को कक्षा दस के बारे में यहाँ पर भरना है कि जैसे कक्षा दस में आप लोग पास है या अपीयर वैसे पास है, पास ही आएगा। यहाँ पर कोर्स स्ट्रीम, कोर्स स्ट्रीम का मतलब है आप लोगों के पास में कक्षा दस में कौन कौन से सब्जेक्ट थे। तो कक्षा बारह में तो जैसे आर्ट्स साइंस कॉमर्स है वो आ जाएगा, लेकिन कक्षा दस में तो जो सब्जेक्ट वो सब्जेक्ट यहाँ पर लिखना है। और कक्षा बारह में भी आप चाहे सब्जेक्ट भी लिख सकते हैं, और चाहे यदि आप लोगों ने कक्षा बारह में आर्ट्स या कॉमर्स या साइंस से तो वो भी आप लोग लिख सकते हैं। यहाँ पर बोर्ड और यूनिवर्सिटी आ जाएगी, तो यहाँ पर राजस्थान से है तो आप लोगों ने बी एस ई आर से करी होगी, यानी बोर्ड ऑफ सेकेंडरी एजुकेशन से कक्षा दस पास करी होगी। यहाँ पर उसका ईयर्स आ जाएगा, किस ईयर में आप लोग कंप्लीट करी है कक्षा दस। यहाँ पर टोटल मार्क्स और टोटल मार्क्स में से कितने मार्क्स आए वो यहाँ लिखना है, और इसके बाद में जो परसेंटेज है वो यहाँ पर ऑटोमेटिकली ही शो हो जाएगा। इसी तरह से आप लोगों को कक्षा बारह का भी करना है और ठीक इसी तरह से आप लोगों को ग्रेजुएशन भी करना है। यदि आप लोग ग्रेजुएशन में अपीयरिंग चल रहे हैं यानी फाइनल ईयर में चल रहे हैं तो भी आप लोग फॉर्म के लिए अप्लाई है, लेकिन जब काउंसलिंग है उससे पहले पहले आपके हाथ में ग्रेजुएशन की मार्कशीट होनी ज़रूरी है।
इसके अलावा यदि इसके अलावा अब देखिए शारीरिक शिक्षा के लिए एक कोर्स होता है तीन साल का सी पी ई एड और डी पी एड, यदि वो आप लोगों ने कर रखा है तो यहाँ से आपको आ, पास या पेयर जो भी है ये आपको सेलेक्ट कर लेना है। फिर से वही कोई stream, board, university, year, marks, ये सारी डिटेल आपको फिलअप करनी है। One year diploma in coaching, यदि एक कोर्स होता है एक साल का डिप्लोमा का, यदि वो आप लोगों ने कर रखा है बी पी एड का से संबंधित, तो आप लोग इसको भरना या भरना आप लोग खाली छोड़ सकते हैं। इसके कुछ बोनस मार्क्स भी आप लोगों को मिलते हैं। यहाँ पर मोस्ट इंपॉर्टेंट बात, आप लोगों को एक स्पोर्ट्स से संबंधित कुछ सर्टिफिकेट भी यहाँ पर आप लोगों को उसके बारे में जानकारी देनी होगी। ये देखिए, देख यहाँ पर हम सेलेक्ट करते हैं सेलेक्ट सर्टिफिकेट लेवल, कौन सा लेवल था आपने यदि किसी खेल प्रतियोगिता में भाग लिया है फर्स्ट सेकंड थर्ड, या फिर सिर्फ आपने भाग तो लिया था लेकिन फर्स्ट सेकंड थर्ड नहीं आए तो सबसे नीचे वाला ऑप्शन आ जाएगा पार्टिसिपेशन। तो यहाँ पर फिलहाल मैं यहाँ पर ये सेलेक्ट कर लेता हूँ। अब देखिए सेलेक्ट सर्टिफिकेट नेम, अब उसका सर्टिफिकेट कौन सा था, ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी का सर्टिफिकेट सर्टिफिकेट था, तो इसका आप लोग बारह मार्क्स के बोनस अंक मिलेंगे। या फिर culture regional levels marks K V S, इसके लिए फोर मार्क्स है। तो यहाँ पर अलग अलग कैटेगरी दे रखी है, जो भी आपकी कैटेगरी है वो कैटेगरी आप लोगों को यहाँ से सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे मान लीजिए हम लोगों ने यहाँ पर स्टेट लेवल ओपन पे सेलेक्ट करता हूँ एग्जाम्पल के लिए, तो ये यहाँ पर मैंने सेलेक्ट कर लिया है। अब देखिए नेम ऑफ गेम, उस गेम का नाम क्या था, डिटेल्स ऑफ लेवल, उसकी लेवल क्या था, फर्स्ट सेकंड थर्ड, या फिर आप पार्टिसिपेशन होते वो पार्टिसिपेशन लिखना है। उसके बाद में किस संस्था ने उस जो खेल है यानी कि जो गेम्स है उसको करवाया था, किस ईयर्स में कराया था, कहाँ पर कराया था, और कुछ स्पेशल को रिमार्क हो तो वो रिमार्क भी आप लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। तो ये सारी डिटेल आप लोगों को भरनी है और भरने के बाद में यहाँ पर सेव एंड प्रोसेस वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो एक बार ये डिटेल पूरी मैं आपको फिलअप करके बता देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी जो पूरी डिटेल है वो पूरी डिटेल यहाँ पर फिलअप कर ली है। आप लोगों को भी आप लोगों को भी इसी तरह से जो अपनी डिटेल है वो डिटेल आपको पूरी तरह से फिलअप कर लेनी है। फिलअप करने के बाद में यहाँ पर देखिए सेव एंड प्रोसेस का बटन आपको दिखाई दे रहा होगा, इस वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन छूट गया, बी पी एफ में आपको येस और नो सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने जो कुछ एरर आया था वो एरर को हटा दिया है। हटाने के बाद में आपको यहाँ पर सेव एंड प्रोसेस पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपको वेरीफाई करने के लिए कहेगा, तो आप लोग सारी डिटेल एक बार मैच करा लेना है और उसके बाद में यहाँ पर ओके बटन पर आपको क्लिक करना है। तो हम प्रोसेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए ये वेरीफाई करने के लिए कहेगा, तो यहाँ पर नीचे इस वेरीफाई वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। तो जैसे आप लोग वेरीफाई पे क्लिक कर दोगे तो ये जो आपने फॉर्म भरा था वो आगे आगे अप्लाई हो जाएगा। अब यहाँ पर आप लोगों को पेमेंट करना है। देखिए जो पेमेंट करने की जो फीस रहेगी वो आपके यहाँ पर सात सौ रुपये फीस रहेगी। और भी यदि आप लोग इसकी डिटेल देखना चाहते हैं तो मैंने इस पर एक वीडियो बनाया है, वो वीडियो आप लोग देख लीजिए, इस वीडियो के लास्ट में उसका लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पर देखिए मेक ए पेमेंट वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, इस यहाँ पर मेक एंड पेमेंट वाला ऑप्शन पर आपको यहाँ पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पर आप लोगों को ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। तो पेमेंट आप लोग तीन तरीके से कर सकते हैं, नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड और यूपीआई से आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। तो नेट बैंकिंग से करने के लिए या देखिए यहाँ पर आपको पेयर नेम यानी आपका नाम लिखना है। आप देखिए नेट बैंकिंग आपकी कौन सी है, आईसीआईसीआई बैंक की है, अदर बैंक की है, जो भी है आपको सेलेक्ट करके प्रोसेस में पर क्लिक करना है। इसी तरह से डेबिट कार्ड से यदि आप लोग करना चाहते हैं तो यहाँ पर फिर से आपका नाम लिखना है और यहाँ पर आपका डेबिट कार्ड कौन सा है, रुपये वाला है या फिर अदर वाला है, जो भी है वो सेलेक्ट कर लेना और प्रोसेस में पर क्लिक करना है। यूपीआई से आप लोग क्लिक कर इस से इस से भी आप लोग मतलब पेमेंट कर सकते हैं। तो तीन ऑप्शन से आप लोग पेमेंट कर सकते हैं। तो net banking, debit card, UPI से जब आप लोग पेमेंट करेंगे और प्रोसेस नाउ के क्लिक करेंगे तो उसके बाद में आपका जो भी प्रोसेस होगी उस प्रोसेस को आपको कंप्लीट करना है। कंप्लीट करने के बाद आपके मोबाइल नंबर ओटीपी आएगा, ओटीपी डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपके अकाउंट से जो पैसे सात सौ रुपये सात सौ रुपये कट जाएंगे। तो इस तरह से आप लोगों का जो ये ऑनलाइन प्रोसेस, वो ऑनलाइन प्रोसेस पूरा यहाँ पर होता है। एक चीज़ यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि इसके अगर प्रिंट आउट जरूर लेना है, जो अपना फॉर्म भरा है उसका प्रिंट आउट जरूर लेना है और वो भी तीन कॉपी में लेना है। तीन कॉपी में आपको प्रिंट आउट लेना है। ये तीन कॉपी इसलिए यहाँ पर ज़रूरी है क्योंकि आप लोग जब काउंसलिंग कराएंगे तो उसके बाद में जो ये कॉपी है उस कॉपी को आप लोगों को अपने कॉलेज, संबंधित कॉलेज में यहाँ पर जमा करानी होगी। जब आपका पेमेंट हो जाएगा तो आप लोग आपका पेमेंट सक्सेसफुल हुआ कि नहीं हुआ वैसे तो आपको पता पड़ जाएगा आप लोगों को। और यदि आप लोग देखना चाहते हैं कि मेरा पेमेंट सक्सेसफुल हुआ या नहीं हुआ तो यहाँ पर देखिए ये लिखा हुआ है चेक चालान ट्रांजेक्शन स्टेटस, इस वाले ऑप्शन पर आप लोग क्लिक कर अपना पेमेंट सक्सेसफुल हुआ कि नहीं हुआ ये आप लोग देख सकते हैं। तो इस प्रकार से आप लोग बीपीएड प्री बीपीएड 2022 का जो ऑनलाइन आवेदन है वो ऑनलाइन आवेदन इस प्रकार से कर सकते हैं। यदि दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक करना, यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि प्री बीपीएड से संबंधित जो भी न्यूज़ है, आगे की जो काउंसलिंग है, किस तरह से आपको कॉलेज में डॉक्यूमेंट जमा कराना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको जमा कराना है, इस तरह की जो सारी न्यूज़ है वो सारी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे। Thank you.